स्वागत है कि आपन अकेडमी के इस वीडियो में और इस वीडियो में हम लोग देखेंगे क्लास 10th का हिंदी ये नौन मुसलिम लोग के लिए हंडेट मार्क्स का है अगर आप सही से बेहतर तरीका से बागू कहानी को समझते हैं तो आप हंडेट में हंडेट ला सकते हैं अगर आपको लिखने की सैली बेहतर है तो कहानी तो हम याद करा देंगे अगर कहानी याद हो जाएगा तो इसके बाद जो अब्जेक्टिव कोस्चन होगा आप उसमें हंडेट पॉसेंट या नि पूरा का पूरा सही बनाएंगे कब जब आपको कहानी याद रहेगा तो इस फोर लेशन को देखिएगा हिंदी का है जो कि क्या करा है हजारी पर साथ दवारा लिखेंगे एक निबंध है निबंध है नहीं ललित निबंध है समझेगा ललित निबंध का मतलब क्या होता है लालल वाले से ललित निबंध मतलब समझेगा बाबू ललित निबंद का मतलब होता है निबंद जो नॉर्मल किसी चीज के बारे में लिख दिया गया है और उसको थोड़ा सा मज़ा डाल करके इंट्रेश्क डाल करके हसी वगरा बना करके अगर आप निबंद लिख रहे हैं जो ललित नी बंदे उसका क्याना में तो नाखुन क्यों बढ़ते हैं अब ट्रीक कैसे याद रखेएगा नाखुन क्यों बढ़ते है किसने लिखा पुछेगा तो आप कैसे बोलेगा हाजारी परसाद दिर्वेदिक समझेगा नाखुन काउंटिंग होता है गिंती हो जाता है कितना होता है दस हात में का और देस पैर में का बीस यानि यह काउंटिंग हो जा रहा है हाजारी परकार का काउंटिंग है तो दोनों से कॉमिनेशन बना लिजेगा यानि नाखुन भी एक परकार से काउंट हो जाए उत्तर पर्देस में हो था एको जीला है बलिया जीला ठेक है बलिया जीला उत्तर पर्देस में है और यही यहीं पे हुआ था दूबे के छपरा नामक एक जगा था वहीं पे हुआ था 1807 में जनम हुआ और ये 1989 में इनकी मृति हो गई कहा हो गया 1989 में मिरति हो गई कहा हो गई तो दिल्ली में मरे यानि कि जनम लिए UP में मरे जाके दिल्ली में इसका मतलब कि काफी famous हो चुके थे इसलिए बड़े बड़े सरो में घुम रह viral थे दिल्ली में इनकी मिर्तिय हो गई, अब ये लेखक जो थे, बहुत ही अच्छे-अच्छे किताब लिखे, और इनको किताब को लिखने के बाद इनको किताब मिला, किताब का मतलब पुरसकार होता है, ठीक है, तो देखिए कौन-कौन से रचना है, असोक के फूल आपसे इनहीं पर इनको पुरसकार भे मिला था, यहां आप देख सकते हैं कि अलोग पर उपर सहित्य अकादमी पुरसकार मिला था, और से अलोग और से अकादमी पुरसकार है, ठीक है, तो यह आप दोनों याद रखेगा, सहित्य अकादमी इंपोर्टेंट है, अब देखिए, य उसके बाद से लिखे है कलात्मक विनोध और ये क्या है नीवंद संग्रा है विश्व भारती ये भी कई बार पुछा गया है विश्व भारती किसके द्वारा लिखा गया है ये इसके रचैता कौन है तो कौन है हजारी परसा दिर्वेदी यहां देखिए वारभर्ट की अल् रची थे किसके द्वारा लिखा गया है तो बाबु आप क्या कहिएगा आप हजारी परसाद दिर्वेदी मनेगा है प्रित्वी राज रासो नाच सिदो का की वनिया यहां पर पत्रिका का संपाधन अब देखिए यह वाला कैसे जिसमें हिंदी आएगा समझ जाएगा वो किस देखे मारे एकदम देखिएगा बीना देखे नहीं हजारी परसाद दिर्वेदी मार लेजिएगा ठीके तो आपको यह समझ आया होगा जिसमें दो याद रखेगा कौन-कौन अलोग पर और अन्नामदास का पो था यह कई बार पुछा गया है बाबु एक चीज दिमाग मे तो पुरसकार भी मिले तो पुरसकार मिला समान मिला उपाधी मिली क्या क्या मिले तो अलोग पर जो लिखेते सहित्य अकदमी पुरसकार भारत सरकार द्वारा पदम भूशन इनको मिला था ठीक है समान दिया गया लखनवर विश्व विद्याले द्वारा क्या डिलीट की उपाधी दी गई आप से पुछा जाएगा डिलीट की उपाधी किस विश्व विद्याले द्वारा दिया गया तो लखनावर विश्व विद्याले लखनावर विश्व विद्याले वो क्या गया डिलीट की उपाधी दी गई अब देखो नौलेज है तो भाई टीचर की तरह है ना भाई तो टीचर है तो प्रोफेसर वगरा कहीं न कहीं तो बनेंगे तो ये कासी हिंदू विश्व विद्याले में ये क्या थे ये भी प्रोफेसर वगरा थे अब देखे उदेश से क्या था ये नाखुन क्यों बढ़ते हैं आखिर कर हम लोग का नाखुन है ठीक है वो क्यों बढ़ता है ये लग रहा है कि ये कितना भी काटते हैं ठीक है सुरू हो जाते हैं सोचते सोचते दात से काटना सुरू है फिर जो भी है तो ये आखिर कर क्यो लिखा गया नाकुन क्यों बढ़ते हैं यानि ये इतना बेसरम किसम का है नाकुन कितना भी काटो इसको ना सरम है ना हया है हम नहीं बोल रहा है ये लेखक बोलेंगे इसमें ठीक है वो आखिर कर ये बढ़ता कीम है तो ये किसकी निशानी है आखिर यही सब इसमें पढ़ना है ठीक है अब देखिए इसका उदे से क्या था कि यह जो भी है हमारे पुरवजू की निसानी है कि हम पहले क्या थे अभी नहीं इंसान बन गए पहले जानवर थे इसका काम परता था किसी को फाड़ने में किसी को मारने में कोई आटेक कर रहा है या आत्मगरों का भाव जगाता है कौन ये कहानी ठीक है कि हमारी संस्किती पहले कैसे थी अब हम लोग कितना डेवलप हुए और अच्छी बात है डेवलप हुए तो ठीक है नाखुन का बढ़ना जो हमारा नाखुन बढ़ता है ना इमनुसे की आदिम पास्विक वृति है यान कि वृति है और हम संघःस के बाद से अभी इंसान बने है इतने ज्ञानी बने है और बार बार हम अगर नाखुन को काट रहे हैं और नाखुन को सजा रहे हैं सजाना अलंकिरत मने होता है सजाना ठीक है देखना अपने यहां की जो भी महिला है या लड़की है नाखुन को चार पांच कल से इतना पेंट मार देती है लगता ही नहीं यह को नाखुन एकदम खुबसूरत सजा देती है ठीक है ऐसे नाखुन मानलोकी हो गया ऐसे दूचार पाुएसे कर देगे फिर इसे दूसरा कर देगी मतलब क्या बता है क्या करती ही कुछ समझ में नहीं इन हाता है तो अलंकरित करने इसका मतलब कि वो इनसान है उसमें मानों का गुक है अब बत यह जानवार कोई अपने नाखुन को सजाएगा नाखुन में फेर लवली नहीं मतलब जो भी है उसमें पूरा क्रीम वगरा मार करके उसमें लाइट ला दिया जाता है ठीक है तो बार बार इसको काटना और अलंकित करना मनुस्य के संदर में देगे नाखुन का बढ़ना आदिम पास्वी गुण है यानि कि अगर काट करके खुबसूरत बना दिया तो क्या है मनुस्य की संदर्वेका बोध कराता है अब इसमें मनुरंजक सैली में ये निबंद बनाए गया है नाखुन क्यों बढ़ते हैं एक लेखक से उनकी बेटी एक छोटी सी बेटी आ करके पुछिए कि बाउजी एक बात बत हैं यहां सुझेगा और समझेगा कितना इंट्रेस्टिंग होगा एक बात बताइए कभी-कभी यहां पर लेखक का रहा है कि कभी-कभी बच्चे अजीब तरह की कुश्चन कर देते हैं यानि कि दिमाग घुमा देने वाला कुश्चन यहां पर लेखक से उनकी बेटी आकर कि बुलिए पापा अच्छा एक बात बताइए यह जो नाखुन है बार बर क्यों बढ़ जाता है हर तीन दिन पर बेसरम कितरा बार बर इसको हटाते है और अपने से आ जाता है अखिरकर यह बार बर क्यों बढ़ जाता है ऐसा ऐसा कुश्चन आपके घर भी अगर छोटा स कोल सकता है ठीक है वागर का अच्छा एक बात बताईए या फिर अपनी ममी से अलग-अलग अजीब कोश्चन करें का आप सोच में पड़ जाएंगे एक बात यह जो आसमान है यह जाकर करके कहीं गिरा होगा तो यह कहां गिरा होगा ऐसे कोश्चन करेंगा तुसरा यह भी को पांच यह हमको फेके हैं अब इस तर बेचारा वो सोचेगा कि अच्छा हुआ कि मम्मी क्याज कर ली नहीं तो हाथ पर तूटिये गया होता है ऐसे ऐसे कोश्चन यहां पर किया जाता है तो यहां पर लेखक की बेटी बेचारी आ करके लेखक से बोली यह लेखक की स्तिति दनियव की सही बात है नाखुन क्यों बढ़ता है आखिर क्या वज़ा है तो इस हिसाब से देखो तो नाखुन क्यों बढ़ता है इसका हम लोग बाइलोजी में नहीं जाना है कि नाखुन क्यों बढ़ता है कोश का तूटता है यह सब नहीं जाना है यहां इसमें बोला गय लेकिन फिर है तो फिर हम नाखुन को काटते क्यों है पहले के लोग नाखुन को नहीं काटते थे अब हम अपने नाखुन को काट दे रहे हैं क्यों इसका मतलब डारेक्ट इन्दसेंस हिंदी के किताब से यह असपस्ट होता है कि पता है हम लोग नाखुन को नहीं चाहते हैं याने की हम अपनी पुरानी यादों को भुला देना चाहते हैं, मिटा देना चाहते हैं, जिसके वज़ा से हम लोग अपने नाखूर को क्या करते हैं? काट देते हैं, ठीक है? अब यहाँ पे नाखूर से कई परकार का रिलेशन या जुड़ा होते हैं, कुश्चन कैसे कैसे नाखुन क्यों बढ़ते हैं कुश्चन आ जाएगा ठीक है तो नाखुन हमारे पुर्वजों की देन है ठीक है यह हमारा एक अस्त्र है नाखुन क्यों बढ़ता है पहले हमारा यह अस्त्र था कैसे अस्त्र था तो बताए कि जब आदी मानों हम थे हम लो लोगों पर तो हम लोग क्या करते अपने हाथों से पकड़ते थे और उसको जूर से दबाते थे ठीक है आज कर आप भी देखे होंगे घर पे अपनी बहां से कभी लड़ाई किया होंगे बस पांच मिनर लड़ाई किये मुह का एकदम खुब सूरत बना देगी अतिस सुंदर बना देगी आपको ठीक है इसका मतलब वो उसका अस्तर है अपने बचाओ के लिए क्या करेगी आपका मुह जरूर नोच लेगी ठीक है यानि कि जब जंगलों में जानवर हम पर क्या करते थे उस समय हम अपने नाखुन से पकड़ करके और उसे का करते थे उस अपने आपक बचाते थे ठीक है उसे नाखुन से दबाते थे नोचते थे मारते थे ठीक है तो नाखुन हमारा पहला अस्तर था उस समय अस्तर का मतलब क्या होता है बचाने वाला ठीक है सस्तर का मतलब मारने वाला अगर आप बचा रहे हैं आप देखेंगे जब लड़ाई होता है तो इसलिए काटते हैं कि question अगर ऐसे आ जाए कि हम लोग अपने नाखुन को क्यों काटते हैं तो आप लिख सकते हैं कि हम अपनी पास्विक वृति यानि कि पसुवाले वृति को पसंद नहीं करते हैं अपनी पुरानी यादों को भुला देना चाहते हैं इसलिए हम अपने नाखुन को काटते हैं वैसे अगर देखा जाए तो biology के recording देखा जाए science के recording तो नाखुन अगर हम नहीं काटेंगे तो इसमें अनेक परकार की bacteria उतपन होगी अनेक परकार की बिमारिया हो सकती है जब हम लोग भोजन करेंगे तो क्या करेंगे उसी में कीड़े मकड़े जो भी होते हो मिल जाएंगे और पेट के अंदर जाएंगे तो नाना परकार की बीमारी ये उत्पन होती है ठीक है तो बच्चे का कुश्चन ये अजीव परकार का था ठीक है बेटी बेचारी प्रसन को थी बाओजी फंस गया है ठ करने के बाद से उसे दाथ से काट लेते हैं ठीक है उसके बाद से ममी दोनों का पीटाई जवर्दास तरीका से कर देती है तो यानि दूसरा अस्तर क्या था दूसरा अस्तर हमारा था ठीक है ये आदी काल में था आदी मानों के जबाने में था ठीक है लेकिन फिर लड़की question ये भी doubt दता है लड़की बहुत बड़ा question कर दिये ठीक है मानते हैं कि उस समय हमारा अस्तसस्त था ठीक है लेकिन आज बताई उस समय हमारे पास कुछ नहीं था लड़ने के लिए लोओ अमारे पास तीर धनुस नहीं था तीर धनुस का निर्माण तो बहुत बाद में नहुगा है बाबू जब लोहे की खोज हो गई तब तिर उससे पहले लोग क्या करते पथरों से लड़ते थे पथर चला करके मारती थे उधर से और इधर से जनवरों को कैसे पथर को नुकीला बना करके अतब पथरों से मारा जाता था ठीके उसके बाद से आरियों ने लोहा का खोज किया अजब लोहा का खोज किया तो अस्तर बना अलग-अलग पर करके नया नया हतियार बना बम बना atom bomb बना, बंदूख बना, अलग-अलग तरीका के हत्यार बने, फिर भी हमारा नाखुन बढ़ता है, इतना बेसरम बेहाया, ठीक है, जितना आप बोल लिजिए, ये सब आपके बुक में लिखा गया है, ठीक है, वो हमारा इतना बेसरम है, ये नाकुन फिर भी बढ़ता है इसका मतलब ये चाहता नहीं है कि आप अपने अवकात को बूले आप एक पसू है ये बताना चाहता है ठीक है अब देखे आधिकाल में अब वहां पर देवताओं के राजा का व्रज ठीक है देवताओं के राजा का जो व्रज था वो आपने हड़ी तवरा भी बनाए जाता था मजबूत जैसे कि यहां पे आप से पुछा जाएगा कोशन दधि ची मुनिक के हडियों से बना अस्तर किसका था तो देवताओं के राजा का जो बरज बना था उनका था यहां फिर पुछेगा कि देवताओं के राजा का बरज किस म करके भगवान ब्रहमा जी भगवान इंद्र रा करें थाight करते तो पत्थरों का भी होता था नुकीला नुकीला ठीक है इस हिसाब से क्या हुए आदी मानों का जबाना था अब देखिए धीरे-धीरे मनुस्य विकास के तरह बढ़े ठीक है मनुस्य विकास करने लगा अब देखिए आप से कुछा जाएगा कि नाखुन हमारा अस्त्र है कैसे ठीक है तो ना अगर आज के जबाना में अगर थोड़ा नाखून बढ़ जाए तो टीचर लोग बड़ी मार मारते हैं घर पे डांट सुनने को मिलता है ठीक है लेकिन उस समय नाखून कट जाए तो बड़ी डाट सुनना पड़ता होगा माने ये अनुमान लगाए गया क्योंकि उस समय नाखून उनलों का प्रमुक अस्तर था जो हमेशा साथ राने वाला था ये एक सहज़ वृति थी जो हमेशा हमारे साथ राने वाले थी जो अपने से यह बढ़ता है कुछ ऐसी चीजे जो अपने से बढ़ता है किसी को बढ़ाने की ज़रूत नहीं है नाखुन हो गया बाल हो गया ठीक है दात हो गया यह अपने से निकलते हैं यहां देखिए आपसे पुछा जाएगा नाखुन को समारना किसके कामसूतर में लिखा गया है तो वजसायान के कामसूतर में उस समय अपने नाखुन को लोग तिरभूश टाइप का काटके बनाते थे खुबसूरत आज भी लड़किया या औरते आप लोग देखे होंगे घर में अलग-अलग तरह से नाखुन को सजाती है ठीक है वर्तलोक वर्दुलाकार यहां पर चंद्रकार यहां पर यहां देखिए उस पर मुम लगाती है मुम का यहां पर देखिए का सिक्तम इस्तिक्तम हो गया और यहां अलकतक यानि की आलता लगाती है पेंट करती है थाकि बहुत ही खुबसूरत देखे तो नाखुन का अलग अलग परकार कहां पर तो यहां पर वदसयान के काम सुतर में देखने को मिला है ठीक है बहुत लोग नाखुन को पसंद करते हैं आज भी देखना अगर घर में कोई लड़की नाखुन बढ़ा के रखती है नाखुन क्यों नहीं करती है लेकिन वो खुबसूरत बना के रखती है एक हाथ में अधिकतर लड़की नाखुन बढ़ा के रखती है खुबसूरत लगने के लिए गौर देश में नाखुन को पसंद किया जाता था यहां देखिए काली दास बोले हैं अब देखिए हुआ क्या गौर देश में नाखुन को पसंद क नहीं है, कैसे ये question आप से पुछा जाएगा, तो देखो, मनुस्य की अदस बंदरिया नहीं है, क्योंकि मनुस्य की अदस इसलिए नहीं है, क्योंकि पुराने प्रकृति, पुराने हिसाफ से चलती है अगर उसका बच्चय मर भी जाए नहीं तो अपने सीने से पकड़ के रखेगी, उसको ये पता नहीं है, कि उसका बच्चय मर चुका है लेकिन मनुस्य ऐसा नहीं है वो बंदरिया के परजाती से नहीं आता है मनुस्य अदर से, वो सब कुछ हमेशा अपने आपको बदलते गया है, अपडेट करते गया है अगर पुराना कोई चीज हो जा रहा है तो हटा करके नया चीज लाता है अगर नया चीज खराब है पुराना चीज से काम चल जा रहा है तो पुराना चीज यूज कर रहा है इसका मतलब यही काली दसमल है कि सब पूराने अच्छे नहीं होते हैं मानलो कि पूराने का मतलब बेटा अगर बंदरिया का मर चुका है तो क्या वो पूराना है तो अच्छा है वो तो मर चुका है उसे रखने से कोई पैदा नहीं लेकिन सब नय खराब नहीं होते हैं ठीक है, यहां सब पुराने अच्छे नहीं होते, सब नया चीज खराब नहीं होता है, तो अभिस्कार, यानि कि मनुस्य अभिस्कार करते गया, और हमेशा अपने आपको ने ने तरीका से ढालते गया, ठीक है, इसलिए बंदरिया मनुस्य क्या दर्स नहीं हो सकती, कि बंदरिया अपने आदर्सों पर चलती है, और मनुस्य हमेशा अलग आदर्सों पर चलता है, नय नय चीजों को देखता है, गौतम ने क्या बोला था मनुस्य सुख दुख को क्या साहनवूती के साथ देखता है गौतम ने कहा था कि देखिए मनुस्य में एक क्वालिटी है आदी मानों जब समझदार होते गया होते गया तब जा करके जब खुब ग्यानी बन गया तब उसे आधी मानों को उपाधी को त्याग करके और एक अच्छे मनुस्य, यानि कि क्या बोलते हैं उसको, एक सौभाविक मनुस्य का रूप धार्ण की है, यानि अच्छा मनुस्य बना, अब यहाँ पे मनुस्य अपने सुख और दुख दोनों में बहुत अच्छा तरीका समझा लेता है, लेकिन जनवरों में ऐसा नहीं है, उसको कब फिलिंग हुआ दुख का, कब सुख का, यह पूर्ण रूप से समझ नहीं पाता है, ठीक है, बुढ़ा व्यक्ति एक बोला है, देखो क्या, अपने बाहर की नहीं, अपने भीतर की और देखो, वो बुढ़ा व प्रेक्ति को नाथुरामगोटस ने बूली मार दी थी, वही बात है कि बहुत निकाली एक कमिया, आईने से तक्रार करते हैं, एक बार अपनी गल्तियों को भी देखते हैं, यानि कि आईने से तक्रार करें, वे एक बार खुद का चहरा सीं से में देख लो, जब हम किसी को कि तुम कहा जा रहे हो तो ये भूल जा रहे हैं कि आगे वाला एक उंगली तो तुम्हारे तरफ है लेकिन ये तीन उंगली खुद को पुछता है कि पहले खुद को देखो तिकए इस नाखुन क्यों बढ़ते हैं कहानी जो है आपका एक तऱ से निवन्ध है तेके इसमें मनुस्य की पासवृति यानी कि पऊशूः वाली जो वृति है उसके बारे में और जो पासवृति को छोड़ करके मनुस्य बने हैं तेके एक अधर्स मंद उसके बारे में व बहुत पहले पसुत थे तो माले जी आज हत्यार बन चुका है तो इस हिसाब से तो नाखुन को नहीं रहना चाहिए अब बताइए कि प्रोटेक्शन के लिए सुराक्षा के लिए हत्यार को बनाए गया लेकिन आज देखिए कुछ दर के लिए अमेरिका क्या किया जपान पर मारु गिरा दिया इस तरह से देखा-जाए तो वह तो पसवाला हर्कत कर राया है ना लोगों को जान से मार रहा रहा है बीवज़ा हमार रहा है तो इस से कन्फ्यूजन है कि आकिरकार हमारा धुनिया कि स और बढ़ रहा है लगा-पस्टी कर रहा है पुढ़े अस्ता यह पसुता की और से किस और बढ़ रहा है यह आपसे important question किया जाएगा यहाँ देखें नाखून पूछ की तरह जड़ जाएगे बहुत पहले हमारा पूछ बिता जब हम जानवर थे उस समय हमारा पूछ बिता जिस तरह हमारा पूछ जड़ गया क्या उसी तरह हमारा नाखून भ है कि दाद भी जड़ जाएगे तो सुच लिजिएगा अगर बुलेगा सब जड़ जाएगा तो आप किस तरह दिखेंगे आप समझेगा बाल भी उन्ही का रूप है ठीक है बाल भी जड़ जाएगा सब कुछ खताम हो जाएगा तो इस हिसाब से आप देख सकते हैं कि जो नाखुन क्यों बढ़ते हैं एक छोटी सी बच्ची प्रस्ण उठाई है और उस छोटी से प्रस्ण में कितनी बड़ी चुनोतियों का सामना करना पड़ा है कितना बड़ा बात वो बोल दिये नाखुन क्यों बढ़ते हैं ये वज़ा आप खुद बताई कि नाखुन क्यों ब तो उमीद करते हैं कि यह आपको कहानी समझ में आये होगी यह important question यहीं से किया जाएगा इसको आप skin short ले लीजिए मज़दार लगा हो तो ज्यादा से ज्यादा share केजिए फिर मिलेंगे हम लोग अगले लेशन में तब तक के लिए जाहिन